नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके, जुड़ गया मैं आपके साथ आपका astrofriend Santosh santoshi। आज का दिन एक विशेष जानकारी के साथ हमारे जीवन में हमारे स्वजनों का हमारे सानिध्य में रहना यह बहुत बड़ी उपलब्धि होती है। आप रो रहे हैं और आपको एक कंधा मिल गया जिसके कंधे, जिस पर आप अपना सर रख सके, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। हमारा दुख कोई समझे तो यह बहुत बड़ी उपलब्धि है। हमारा दुख कोई बांट ले तो यह बहुत बड़ी उपलब्धि है। यह अचीवमेंट्स है, आप इसे उपलब्धियों की श्रेणी में रख सकते हैं। लेकिन प्रिय मित्रों, अगर हमारे जीवन में कोई ऐसा नहीं है, हम तन्हा हैं, अकेले हैं, अकेलापन कचोटता हो, तो ऐसी स्थिति अगर आपके जीवन में बनने लगी है, इस प्रकार की स्थिति में अगर आप आ चुके हैं, तो यह आपके लिए किसी भी तरह से सकारात्मक नहीं है। इसके पीछे का दंश पंचम भाव की कमजोरी। पंचम भाव अगर किसी का कमजोर है, पीड़ित है, दूषित है, तो उसके इर्द गिर्द लोगों का अभाव रहेगा, उसके इर्द गिर्द लोगों का अभाव रहेगा, वह बहुत सकारात्मक नहीं रहेगा, उसमें दोष लगेगा, उसमें नुकसान होगा, वह किसी भी तरह से शुभ नहीं हो सकता। आपको इस पर फोकस करना पड़ेगा। आप देखेंगे कि आपकी कुंडली का सूर्य भी पीड़ित होगा। क्यों? क्योंकि हमारा रोना, हमारा अकेलापन किसी को दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसका मतलब क्या होता है कि आप पर प्रकाश की कमी है, आप दिख ही नहीं रहे हैं, आपका दर्द दिख ही नहीं रहा है, मतलब उस पर प्रकाश नहीं पड़ रहा है, कोई नहीं देख पा रहा, मतलब आपका सूर्य ऑलरेडी कहीं ना कहीं वीक है, कमजोर है। अब इससे बचा कैसे जाए? अब देखिए, सूर्य जहां आता है वहां पर हमारे पितरों का प्रभाव पड़ता है। आप पता करेंगे, आप अपने घर में अपने पूर्वजों से, पिता, दादा, परदादा, दादी आदि से जब पता करेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक दो मौतें कम उम्र की हुई होंगी।
चाहे आपके ननिहाल में या आपके ददिहाल में। और मोर ओवर अगर हम आगे बढ़ते हैं, विवाह हो जाता है तो ससुराल में भी अगर आपके कम उम्र में मौतें हुई हैं तो उसका भी impact via wife via husband आप पर पड़ेगा ही। मतलब ये अंतिम सत्य है। फिर क्या करें? आइए गया जी, हमने ब्रीफ कर दिया, आना आपको पड़ेगा। भाई साहब देखिए, ग्रह तो रोकेंगे, आपको लगेगा कि जिंदगी तो चल रही है, छोड़ो ना, लेकिन जब कोई मर जाएगा, जब किसी का एक्सीडेंट हो जाएगा, जब 10-5 लाख पुलिस और अस्पताल में दे देंगे, वकील को दे देंगे, तब आएंगे। मतलब बिगड़ने के बाद आने से बेहतर है कि भैया बिगड़ने ही क्यों दें। मैं इतना क्यों कहता हूं, मुझे भी लाभ होता है, लेकिन मुझे उससे अधिक लाभ तब होता है जब आपका जीवन रक्षित होता है। हम अपने मुकद्दर का तो पैबे करेंगे, हमको तो जाने जाना है वहां पर। हमारा चौथा वर्ष है, हम तो पहुंच ही रहे हैं गया जी में, तो हम अपना डेरा जमाएंगे ही, लेकिन हम आपको इसलिए निमंत्रण दे रहे हैं जिससे आप सबके जीवन की रक्षा हो, आपके जीवन में किसी का भी अपमृत्यु ना हो, कोई फालतू में मुकदमा और कोर्ट कचहरी और वकील पुलिस अस्पताल के चक्कर ना काटे, आपका दर्द दूर हो। देर मत करिएगा। Nine three five four six one nine two five zero, nine nine one zero two nine one eight five zero पर गया जी पितृ ऋण शांति लिखकर तुरंत भेजिएगा। हो सकता है कि बस आजकल में हम इसको लॉक कर दें, क्योंकि अब हमें वहां पर कमरे नहीं मिल रहे हैं। तो जो कुछ करना है, अगर आना है, हाँ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चलता रहेगा, मतलब अगर आप ना आकर के शांति चाहते हैं तो चलता रहेगा। बाकी अपने रहने खाने पे आना चाहें तो भी 4-5 विकल्प है, आप देख लीजिएगा। आइए, हम आपका स्वागत करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।